Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. तो दोस्तों यहाँ हम कर रहे हैं घटना चक्र की सामान्य हिंदी पूर्वावलोकन की किताब, और जिसमें हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 26। आज हम करेंगे पार्ट थ्री, और जो कि है वाक्य शुद्धियाँ। दो पार्ट हम कर चुके हैं गाइस, सौ सौ क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ठीक है। आज यहाँ पे करेंगे, काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये, पार्ट थ्री में भी ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। चलिए पहले हम देख लेते हैं इंडेक्स, then हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ है आपका इंडेक्स, चैप्टर नंबर वन से हमने स्टार्ट किया है सारे चैप्टर करते हुए अभी हम पहुँच गए हैं चैप्टर नंबर 26, राइट, 26 पे पहुँच चुके हैं और अभी जो हमें आगे करना है वो है बहुत कुछ। चलिए गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट करके अपने सजेशन आप दे सकते हैं। एंड अगर आपको चैनल में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर करिएगा चैनल को एंड वीडियोस को शेयर करिए। एंड अगर आपको घटना चक्र के और सब्जेक्ट देखने हैं लेटेस्ट बुक, यानी कि अभी तो देखिएगा 2022 अभी आया है, 21 की सारे जो भी हैं प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं जो जो सब्जेक्ट मैंने करवाए हैं। चलिए फिर हम क्या करते हैं, अब स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ क्वेश्चन नंबर 200 तक हमारा पार्ट टू में हो चुका था, आज हम करेंगे 201 से, ठीक है। चलिए यहाँ लिखा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। चलिए पहचानते हैं। तो इसमें लिखा है वाह कितना कितना घृणित घृणित दृश्य है। अब आपने वाह भी लिखा है, घृणित भी लिखा है, तो ये गलत हो जाएगा। फिर लिखा है छी कितना घृणित दृश्य है, हाँ ये ठीक है क्योंकि घृणित यानी कि खराब के लिए ही बोलते हैं तो छी बोलेंगे, ओके। तो ये मतलब भी हमारा सही है। इसमें लिखा है ओह कितना घृणित दृश्य है, फिर आह कितना घृणित जो भी है। गाइस इसमें आपका जो सही है वो है छी कितना घृणित दृश्य है, बी, ठीक है। अब इसमें लिखा है जब वाक्य में घृणा का वर्णन किया जाता है तो छी का प्रयोग होता है। फिर लिखा है सुंदरता का वर्णन होने पर क्या हम बोलते हैं वाह, ठीक है। फिर आश्चर्य का बोध होने पर लिखते हैं ओह, और लिखा है व्यथा का बोध होने पर हम लिखते हैं आह, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है निम्नलिखित शब्दों में शुद्ध वाक्य बताइए। तो इसमें इसमें लिखा है, देखिए वही चीज़ है, देखो फूलों पर भौरे भिनभिना रहे हैं, देखो फूलों पर भौरे क्या है गुंजार कर रहे हैं। गाइस क्या सही होगा, गुंजार का भिन भिनाना नहीं, ये गलत है आपका। भौरे क्या है गुंजारते हैं, भौरे भिन भिना रहे हैं, ठीक है। तो गाइस हमारा जो सही है वो है क्या है गुंजार कर रहे हैं भौरे, ठीक है। तो चलिए बी सही है हमारा। देखिए ए और डी में प्रयुक्त क्या भिन भिनाना क्या है गलत है, त्रुटिपूर्ण है, और ये शब्द जो है मक्खी या फिर मक, मधुमक्खी के लिए प्रयुक्त होता है। और सही इसमें लिखा है साथ ही विकल्प सी और डी में प्रयुक्त फूलों के ऊपर भी क्या है त्रुटिपूर्ण है, और यहाँ फूलों पर होना चाहिए, फूलों के ऊपर नहीं फूलों पर, ओके। फिर यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य वाक्य बताना है हमें। तो इसमें लिखा है वे सब प्रकार के दोषों से विहीन है, ठीक है, वे सब दोषों से हीन है, ओके, वे सब प्रकार के दोषों से मुक्त हैं, ठीक है गाइस, क्या सही होगा आपका मुक्त हैं, ठीक है, वे सभी दोषों से सभी सभी ही दोषों से मुक्त हैं, ओके। चलिए आइए देखें, तो इसमें हमारा सी सही है, वे सब प्रकार के दोषों से मुक्त हैं, ठीक है, बाकी और आपका गलत है। आ, अब इसमें लिखा है निम्नलिखित वाक्यों में से एक शुद्ध वाक्य बताना है हमें। तो लिखा है पृथ्वीराज चौहान ने यदि राजनीतिक चातुर्य का परिचय दिया होता तो आज भारत का इतिहास कुछ और ही होता, एक चीज़, ठीक है। दूसरे इसमें ग्लास ऊपर तक दूध से ठसा ठस भरा है। अब भैया ऊपर तक भी है और ठसा ठस भी है, ठीक है। इसमें लिखा है प्रबुद्ध विद्यार्थियों को शिक्षक का केवल संकेत मात्र ही पर्याप्त होता है, ठीक है। यहाँ लिखा है शिक्षक ने विद्यार्थियों को आतंकवाद के ऊपर निबंध लिखने का आदेश दिया, ठीक है। तो कैसे हमारा ए सही है। अब आइए आगे देखते हैं इसकी व्याख्या। ए आपका बिल्कुल सही है। दूसरा लिखा है बी ग्लास, ग्लास दूध से भरा हुआ था, ऐसा हुआ कि ग्लास दूध से भरा हुआ था। सी मेधावी विद्यार्थी को क्या शिक्षा का संकेत मात्र ही पर्याप्त होता है, ठीक है। तो इस वाक्य में केवल केवल एवं मात्र दोनों का प्रयोग हुआ है, ठीक है, तो जो कि गलत है। मतलब आपको दोनों चीज़ देखिए यहाँ पे कहाँ लिखा है, केवल भी लिखा है और मात्र भी लिखा है, तो ये दोनों एक चीज़ है गाइस, आपको कोई एक चीज़ का यूज़ करके आप काम चला सकते हैं, ठीक है। दोनों का अर्थ एक ही होता है तो दोनों को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। फिर लिखा है शिक्षक ने विद्यार्थियों को आतंकवाद पर निबंध लिखने का आदेश दिया। आ, देखिए यहाँ लिखा है आतंकवाद के ऊपर, तो यहाँ होगा आतंकवाद पर निबंध लिखने का आदेश दिया। आगे बढ़ते हैं, लिखा है सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध है, शुद्ध वाक्य है, ठीक है। तो इसमें लिखा है घर पर सब ठीक ठाक होंगे, लिखा है घर में सब ठीक ठाक होंगे, घर में सब ठीक ठाक होएंगे, होएंगे क्या होता है गाइस, ये अपने आप में ही गलत है। घर को सब ठीक, घर को सब ठीक होंगे, बिल्कुल गलत, ठीक है। देखिए यहाँ घर पर सब ठीक ठाक होंगे, यहाँ है घर में सब ठीक ठाक होंगे, ठीक है, ये आपका सही है। अब देखिए निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य को पहचानिए। फिर लिखा है श्रीमती गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, ओके। लिखा है मेरे ऊपर कृपा करें, तो इसमें लिखा है अशुद्ध वाक्य बताना है। तो श्रीमती गांधी ये सही है बिल्कुल, भारत की प्रधानमंत्री थी। मेरे घर के सामने पाठशाला, ओके, वहाँ भारी भीड़ है, ये भी ठीक है। अब लिखा है मेरे ऊपर कृपा करें, ओके चलिए, तो गाइस मेरे ऊपर की जगह होना चाहिए मुझ पर कृपा करें। चलिए लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है बताना है, ठीक है। यहाँ लिखा है मैं मैं आपकी सौजन्यता पर आ, क्या है मुग्ध हूँ, ठीक है। तो यहाँ लिखा है मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध मुग्ध हूँ, यहाँ लिखा है सौजन्यता, ठीक है गाइस, इसकी जगह क्या होगा सौजन्य पर मुग्ध हूँ, ठीक है। अब यहाँ लिखा है मैं मैं आपके सौजन्य पर, ना कि आपकी होता है, ये भी गलत है गाइस, आपकी भी गलत, सौजन्यता भी गलत, ठीक है। तो बस इसका आंसर क्या है आपका सौजन्य, बी बी सही है, बाकी आपके सारे गलत है। अब यहाँ पे लिखा है कि शुद्ध वाक्य बताना है, गाय की पूंछ, गाय के पूंछ होती है, ठीक है, तो गाय के पूंछ, फिर लिखा है गाय के पूंछ होती है, यहाँ लिखा है उसकी बेटी हुई, फिर लिखा है गोपाल, गोपाल को लड़का हुआ, फिर यहाँ लिखा है मर्द की दाढ़ी होती है, तो गाइस यहाँ पे जो है गाय के पूंछ होती है, वाक्य शुद्ध शुद्ध है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है बताना है। तो इसमें लिखा है यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है, संपूर्ण देश भर में, अब लिखा है संपूर्ण भी लिखा है और देश भर भी लिखा है, गाइस देश भर लिख दीजिए खाली, ठीक है, यह संपूर्ण देश में, ठीक है। इसमें लिखा है ये गलत है गाइस, आपको पता चल गया। तो यहाँ यह व्यर्थ बात करने से, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए व्यर्थ बात करने से, ठीक है। अब सी में लिखा है भाई ने भाई के साथ सलाह की, तो और यहाँ लिखा है कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, तो आपका कौन सा सही है, शुद्ध वाक्य है डी। आगे देख लेते हैं एक बार। तो इसने कहा कृपया पत्रोत्तर मतलब पत्र का उत्तर शीघ्र दें, तो ये शुद्ध है, ये ठीक है, ठीक है। अब इसमें लिखा है कि जो ए है व्यर्थ की बात करने से कोई लाभ नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यह व्यर्थ की बात करने से कोई लाभ नहीं है, तो व्यर्थ की बात करने से कोई लाभ नहीं है लिखना उचित है, ठीक है। फिर देश में निराशा छा गई, ओके, यहाँ लिखा है संपूर्ण देश में, हमने कहा संपूर्ण की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है कि भाई ने भाई को सलाह दी, ठीक है, भाई ने भाई से सलाह ली, ठीक है। आ, तो यहाँ लिखा है भाई ने भाई के साथ की जरूरत नहीं है, अपने भाई ने भाई को सलाह दी या भाई ने भाई से सलाह ली, ये ठीक होगा। फिर लिखा है महान व्यक्तियों में भौतिक वस्तुएं के प्रति डैश पाई जाती है, क्या पाई जाती है, निर्लिप्तता पाई जाती है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य बताना है। उसकी शंका का निवारण हो गया है, ठीक है, और लिखा है उसकी शंका का समाधान हो गया, तो वैसे ये भी सही है आपका, ये भी सही है एक तरीके से देखा जाए तो। उसकी शंका समाप्त हो गई है, नहीं समाप्त नहीं, उन्हें उन्हें अब शंका नहीं रही, ओके, तो ये दोनों गलत है, बाकी दो सही हैं। आगे बढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका शुद्ध वाक्य को छांटना। इसमें इसमें लिखा है कई रेलवे के कर्मचारी कई रेलवे के कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई, तो गाइस कई रेलवे नहीं होता है, रेलवे के कई कर्मचारी हो सकता है। इस समय आपकी अवस्था जो है चालीस वर्ष की है, ठीक है, ठीक है। तो अभी हम देखते, ये आपको बताना है शुद्ध शुद्ध वाक्य, ये हो गया, ठीक है, रुक जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। हम तो अवश्य ही आएंगे, ठीक है, तो हम तो की जरूरत नहीं है, हम अवश्य ही आएंगे से काम चल सकता है, चल सकता क्या है, यही सही वाक्य है। मैं हल करने की तलाश, क्या इसमें लिखा है, मैं हल करने की तलाश में हूँ, ठीक है, तो मैं हल करने के प्रयास में हूँ, ना कि तलाश में हूँ, ठीक है गाइस। तो अरे यहाँ पे गाइस हम तो अवश्य ही जाएंगे, तो यहाँ पे लिखा है हम तो अवश्य जाएंगे, ही की जरूरत नहीं है, ओके, हम अवश्य जाएंगे भी हो सकता है, इसमें भी कोई त्रुटि नहीं है। अब लिखा है शुद्ध वाक्य बताइए, तो यहाँ पे गाइस युद्ध लड़ा जा रहा है, ठीक है, युद्ध किया जा रहा है, युद्ध हो रहा है, युद्ध मचाया मचाया तो बिल्कुल नहीं जा सकता। तो गाइस युद्ध हो रहा है, ठीक है, युद्ध आपको ज़रूरत नहीं है, युद्ध है तो भाई लड़ा ही जाएगा, युद्ध है तो किया ही जाएगा, मतलब इसकी ज़रूरत नहीं है, मचाया तो बिल्कुल नहीं जाएगा गाइस, युद्ध हो रहा है, युद्ध अपने आप में ये कंप्लीट है। फिर इसमें लिखा है कौन सा वाक्य शुद्ध है, तो यह है आँखों से देखी घटना है, ओके, तो लिखा है यह है आंखों देखी घटना है, तो गाइस क्या सही है आपको पता है, यह आंखों देखी घटना है, यह आंखों द्वारा देखी, अरे भैया नहीं, फिर ये आंखों द्वारा देखी सुनी, अरे सुन सुन कैसे लेंगे, ठीक है। तो गाइस आप समझ रहे हैं बी वाला सही है, बाकी सारे आपके गलत हैं, ठीक है। तो इसमें लिखा है आंखों को देखने के लिए ही उपयोग किया जाता है, तो आ, आपको आ, तो इसके साथ किसी भी प्रकार की जो है आ, किसी भी प्रकार सॉरी इसके साथ किसी भी कारक भित्ति को प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इसमें लिखा है कौन सा वाक्य शुद्ध है, तो इसमें लिखा है आइंस्टाइन या आइंस्टीन के पास विलक्षण बुद्धि थी, ठीक है, चलिए ये सही है। आइंस्टीन के पास क्या है विचित्र, अरे बुद्धि विचित्र कैसे हो सकती है। आइंस्टाइन के पास अलौकिक, अलौकिक कैसे हो सकती है। फिर आइंस्टाइन के पास दैवी, ओ गॉड, देवी तो बिल्कुल नहीं हो सकती, ठीक है, अलौकिक दैवी ये तो वर्ड यूज़ करने लायक ही नहीं होते गाइस, मतलब फिलहाल यहाँ तो नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे लिखा है सुसंगत शब्द प्रयोग में कौन सा वाक्य सर्वाधिक उपयुक्त है। अब लिखा है कि दुष्ट को सजा मिलनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ लिखा है अपराधी को सजा मिलनी, देखिए गाइस सजा ना दुष्ट वुष्ट को नहीं मिलती, सजा हमेशा किसको मिलती है, अपराधी को मिलती है। फिर लिखा है अशिष्ट, अशिष्ट भी नहीं शत्रु भी नहीं, ठीक है। अगर आप सजा की बात कर रहे हैं नॉर्मली तो आप अपराधी को सजा देते हैं, ठीक है। अब लिखा है लिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। यहाँ लिखा है वह एक महिला विद्वान थी, अरे वह भी लिखा, वह के लिखने की तो जरूरत ही नहीं है, एक महिला विद्वान थी, ठीक है। अच्छा तो यहाँ पे लिखा है वह एक महिला विद्वान थी, ठीक है, गलत है। ऐसे में वह एक विशुद्ध विदुषी, देखिए देखिए गाइस, जब आप लिखते हैं ना कि कोई महिला अगर आपकी इंटेलिजेंट या कुछ होती है तो आप उसको लिखते हैं विदुषी महिला, ठीक है। तो आ, फिर थर्ड ये वाला सही है, ठीक है। अब इसमें लिखा है वह विदुषी महिला थी, वह, अरे ये क्या बात हुई। फिर लिखा है कि ये गलत हो गया गाइस, ठीक है। वह एक विद्वान, हमने कहा महिला है तो विदुषी लिखिए, ये सही चीज़ है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, लिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो इसमें लिखा है जीवन और साहित्य का अगाध संबंध है, ओके। लिखा है जीवन और साहित्य का क्या है, घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है। अब ये निकट संबंध भी गलत है, घोर संबंध, घोर तो कोई लिख ही नहीं सकता गाइस, ठीक है। अब लिखा है निम्नलिखित में एक वाक्य त्रुटिपूर्ण है, कौन सा। इसमें लिखा है निरअपराधी को सजा नहीं देनी चाहिए, ओके। <laughs> निरअपराधी कौन लिखता है गाइस, निरअपराध, निरअपराध को सजा नहीं देनी चाहिए, ठीक है। अब लिखा है वह सकुशल घर पहुंच गया था ये। फिर लिखा है मोती सीप में पलता है, बिल्कुल ठीक है। व्यापारी ने पाँच कुंतल कोयला खरीदा, बिल्कुल ठीक है, ये सारे ठीक है, तो ए वाला गलत था। अब इसमें लिखा है अशुद्ध वाक्य, इसमें लिखा है निरअपराधी को जो है दंड नहीं देना चाहिए। अब यहाँ लिखा है निरअपराध को दंड नहीं देना चाहिए, तो ठीक है गाइस, हो गया सिंपल। निरअपराधी की जगह निरपराध लिख दीजिए, ठीक है। लिखा है निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है, अशुद्ध देख लेते हैं। हम लोग आपका आभार मानते हैं, ठीक है।
तो गाइस यहाँ पे आ, हम लोग, देखिए हम में अपने आप लोग आ जाता है ना, आपको अलग से लोग लिखने की ज़रूरत नहीं है। लिखा है हम आपका आभार मानते हैं, इतना इनफ है लिखना। फिर लिखा है तुमने उसे बैठने को क्यों नहीं कहा, बिल्कुल सही है। फिर क्वेश्चन मार्क भी है, बिल्कुल ठीक है। अगले शनिवार को शीला छुट्टी पर रहेगी, बिल्कुल ठीक है। वह कमरे में जाकर सो गया, ओके ये भी ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। लिखा गया यहाँ पे कुछ नया है, थोड़ा सा देखते हैं। हम क, वह कमरे में जाकर सो गया, इस वाक्य में क्या है, पूर्वकालिक क्रिया, यानी कि जाकर का प्रयोग हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है नीचे दिए गए वाक्यों में कौन सा वाक्य है त्रुटिहीन है, मतलब जिसमें त्रुटि ना हो, ठीक है। लिखा है मेरे घर के पास एक पान की दुकान है, ओके। अब लिखा है मेरे घर के पास एक पान की दुकान स्थित है, ठीक है। मेरे घर के पास एक पान की दुकान, मेरे घर के पास एक पानों की दुकान है, पानों की कैसे हो सकता है, मेरे घर के पास पान की एक दुकान है। अब देखिएगा इस कहाँ क्या गलती, एक पान तो नहीं हो सकता ना गाइस, एक दुकान हो सकती है, राइट। एक पान नहीं हो सकता, एक दुकान हो सकती है, ठीक है। एक पानो, पानो तो ये तो अपने आप में ही गलत है, डी सही है, बाकी आपका सब गलत है। अब अब देखिए क्या लिखा है, पति पत्नी के झगड़े का हेतु क्या हो सकता है, ओके। तो इधर पति पत्नी के झगड़े का हेतु क्या होता है, कारण क्या हो सकता है, तो क्या होगा, कारण क्या हो सकता है। चलिए अब लिखा है अशुद्ध वाक्य है, शराब पीना विष से भयंकर है। शराब पीना विष से हानिकारक है, भयंकर क्यों लिखेंगे आप गाइस, हानिकारक है। शराब हानिकारक आ, मतलब एक आ, हानिकारक क्या बोलेंगे गाइस, लिक्विड जो भी है, ठीक है, द्रव्य है, ठीक है, तो ना कि भयंकर। अब इसमें लिखा है पद्मावती अपनी सौंदर्यता के लिए प्रसिद्ध है। पद्मावती अपने सौंदर्य के लिए, देखिए तो अपनी अपनी सौंदर्यता की जगह होगा अपने सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध है। अब लिखा है आप यहाँ पे लिखा है दर्शकगणों से अनुरोध है, इसमें लिखा है दर्शकों से अनुरोध है, ठीक है। चलिए अब इसमें लिखा है माननीय मुख्यमंत्री को अभिनंदन ग्रंथ प्रदत्त किया गया, तो माननीय मुख्यमंत्री को अभिनंदन पत्र भेंट किया गया। क्या किया जाता है, प्रदत्त किया नहीं जाता है, भेंट किया जाता है, ठीक है। तो अभिनंदन के साथ ग्रंथ का प्रयोग अनुचित है, ठीक है। तो हमने वहाँ लगा दिया पत्र। दूसरा प्रदत्त की जगह हम लगा देंगे भेंट किया जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ लिखा है पुलिस ने चोरी के भ्रम में क्या है, दीन दयाल को पकड़ लिया। अच्छा भ्रम कैसे, तो गाइस यहाँ है पुलिस ने चोरी के अपराध में दीन दयाल को पकड़ लिया। भ्रम नहीं होता है, अपराध होता है।
अब है तुलसी और सूर ब्रज भाषा और अवधि के श्रेष्ठ कवि हैं। ओके, तो लिखा है तुलसी और सूर क्रमशः, देखिएगा इस क्रमशः मतलब तुलसी, ब्रजभाषा, सूर, अवधि। अब गाइस मुझे इतना आइडिया नहीं है कि किसके लिए आप ब्रजभाषा है किसके लिए अवधि है, तो लेकिन ये है कि आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते, क्रमशः क्रमशः अवधि और ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि कवि हैं, ठीक है। कि मतलब आप ऐसे लिखते हैं ना कि राम और श्याम, श्याम की उम्र, ठीक है, कितनी है, तेईस चौबीस, तेईस और चौबीस है, तो भैया एक की तेईस है, आप लिखिए आगे क्रमशः तेईस और मतलब गाइस क्रमशः मतलब आप समझ रहे हैं, जब भी आप दो दो किसी इंसान की यहाँ पे जैसे हम इसी की बात करें, दो इंसानों की बात करें, फिर उनकी ये बता रहे हैं कि किस भाषा है किस लिपि, ठीक है, तो उसमें आप क्रमशः लगा के कि पहले का ये है फिर दूसरे का ये है, ऐसे बताना है, तो आपको यहाँ पे बीच में क्रमशः लगाना पड़ेगा, एक क्रम में बता रहे हैं आप, पहले का दूसरे का तीसरे का, ऐसे करके क्रम, तो क्रमशः आपको लगाना पड़ेगा। चलिए, तो इसमें लिखा है कि यहाँ पढ़ लेते, इसके लिए इसके अतिरिक्त संबंधित बोलियों का क्रम भी वही होगा। हाँ, तो यहीं पे ये गलती है इस क्वेश्चन में। देखिए तुलसी के लिए अगर ब्रजभाषा और सूर के लिए अवधि है, तो यहाँ तुलसी के लिए अवधि लिख दी है और सूर के लिए ब्रजभाषा है। तो गाइस मुझे अभी इतना आइडिया नहीं है कि कि तुलसी के लिए क्या है और ये, क्योंकि दोनों में इन्होंने आगे पीछे कर दिया है, ठीक है। फिर लिखा है इंदिरा गांधी की मृत्यु पर भारत में दुख छा गया। अच्छा, तो इसमें लिखा है कि इंदिरा गांधी की मृत्यु पर भारत में शोक छा गया, ठीक है। इसमें लिखा है किसी के देहांत में शोक मनाया जाता है, ना कि दुख मनाया जाता है, अतः इस वाक्य में दुख के स्थान पे क्या आएगा, शोक आएगा। अब लिखा है जीवन और विज्ञान का घोर संबंध है। अब गाइस घोर संबंध क्या है, घोर क्या होता है, घनिष्ठ संबंध होता है, ना कि घोर संबंध होता है। लिखा है कि सूरदास ने, सूरदास अपने पद, सूरदास अनेक पद लिखे हैं, ठीक है, सूरदास ने अनेक पदों की रचना की है, ना कि लिखे हैं, रचना करते थे, ठीक है। अब लिखा है कि अगले वर्ष हमारे आ, हमने नौकरी शुरू की थी, ठीक है, नहीं अगले वर्ष हमने नौकरी कैसे शुरू करी गई, पिछले वर्ष हमने, पिछले वर्ष हमने नौकरी शुरू की थी होगा, ठीक है, यानी कि गत वर्ष। तो इसमें लिखा है देखिए अगले का प्रयोग गलत है, अगले का प्रयोग तब होगा जब भविष्यकाल की बात होगी, मतलब आगे की बात होगी, ना कि पहले पिछले की बात होगी, ठीक है। तो बस भूतकाल के लिए आप क्या लिखेंगे, पिछले वर्ष, ठीक है, अगले के स्थान पे पिछले लिखिए या फिर आप गत वर्ष भी लिख सकते हैं। चलिए यहाँ अशुद्ध वाक्य देखिए, वह इंदौर में वजनदार विद्वान है। अरे विद्वान वजनदार होता है या प्रतिष्ठित होता है, ठीक है, तो प्रतिष्ठित विद्वान है। उसका गुस्सा उबल रहा है, अरे गुस्सा उबलता है उफान पर चढ़ता है, ठीक है, उफान पर चढ़ता है। फिर हम एक शपथ के सॉरी शपथ के नीचे इकट्ठा हुए हैं, हम एक ध्वज, ध्वज के नीचे इकट्ठे हुए हैं। फिर लिखा है उसे अनुत्तीर्ण होने की आशा है, ठीक है। तो गाइस अनुत्तीर्ण यानी कि आप फेल होने की आशा करते हैं या फेल होने का भय करते हैं, तो उसे फेल होने का या अनुत्तीर्ण होने का भय है। फिर लिखा है कि राजेश्वर चित्र खींच रहा है। अरे राजे तो राज राजेश्वर जो है वो चित्र को खींचेगा कि बनाएगा, तो बना रहा है। अब लिखा है कि दिवाकर वैद्य को नारी का ज्ञान अच्छा है, ठीक है। तो दिवाकर वैद्य को नारी का ज्ञान अच्छा नहीं होता है गाइस, अच्छा ज्ञान होता है, ठीक है। तो इसमें लिखा है मेरा अनुग्रह है कि आप मेरे घर पर आने आने का आग्रह करें, तो आग्रह नहीं करते हैं, आने का कष्ट करते हैं गाइस, ठीक है। अब लिखा है मैं आपको श्रद्धा करता हूँ, मैं आपका आदर करता हूँ, श्रद्धा नहीं करता हूँ, मैं आपका आदर करता हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है अशुद्ध वाक्य, वह रुग्ण शैया पर पड़ा है, वह रुग्ण अवस्था में पड़ा है, ना कि शैया पर पड़ा है। अब लिखा है जीवन और साहित्य का घोर संबंध है, घोर नहीं होता है गाइस, घनिष्ठ संबंध होता है। अब लिखा है भले ही दस अपराधी छूट जाएं पर एक भी निरपराधी को दंड नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। इसमें लिखा है भले ही दस अपराधी छूट जाए पर एक भी निरपराध, निरपराधी की जगह निरपराध को दंड नहीं मिलना चाहिए। अब लिखा है दरवाजे का ताला टूटा देखकर मैं सशंकित हो उठा, तो दरवाजे का ताला टू, टूटा देखकर मैं आश्चर्यचकित, मतलब आप आश्चर्य में पड़ेंगे, ठीक है, सशंकित नहीं होंगे, आप आश्चर्यचकित हो उठा नहीं होगा, फिर हो गया हो गया, ठीक है, हो गया होगा। अब इसमें लिखा है आपके विवाह समारोह में सम्मिलित न होने पर मैं बहुत शोकाकुल हूँ, ठीक है। देखो शोकाकुल तो कोई मृत्यु थोड़ी हो रही है यहाँ पे, ठीक है, मैं बहुत दुखी हूँ, ना कि शोक मना रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, मैं दुखी हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है डाकुओं की मंडली कल रात इधर से ही गुजरी थी। डाकुओं का मंडली नहीं होती गाइस, मंडली तो वो जैसे ये सब करते हैं, क्या बोलते हैं ये, ये भजन कीर्तन जो करते हैं उसकी मंडली होती है, ऐसा समझिए, ठीक है। गिरोह होता है, डाकू का गिरोह कल रात इधर से आ, मतलब इधर से गुजरा था, ठीक है। तो इसमें देखिए लिखा है सामाजिक कार्यों और अच्छे कार्यों के लिए, जैसे हमने कहा ना, तो उसके लिए आप मंडली का यूज़ करिए। जैसे ये क्या भजन कीर्तन करते हैं और कौन कौन सी मंडलियाँ होती हैं, ये सब होती हैं, ठीक है। लेकिन जब सामाजिक विरोध की क्रिया के लिए आप क्या क्या यूज़ करते हैं, यहाँ गिरोह का यूज़ करते हैं, ठीक है, मंडली का यूज़ नहीं करते, मंडली अच्छी चीज़ों के लिए है। लिखा है मैंने बोला कि कल मत आना, तो मैंने बोला, मैंने कह दिया कि कल मत आना। फिर लिखा है मुंबई हमले का अपराधी मृत्युदंड के योग्य है। तो गाइस मृत्युदंड के योग्य, योग्य तो हम आप अच्छी चीज़ों के लिए करते हैं, आप इस योग्य हैं करके, ठीक है, मृत्युदंड का पात्र है होगा।
तो मृत्युदंड एक सजा है, संबंधित व्यक्ति व्यक्ति उसका पात्र होगा, ठीक है। अब लिखा है छात्रों ने मुख्य अतिथि को मान पत्र प्रदान किया, ठीक है। छात्रों ने मुख्य अतिथि को क्या प्रशस्ति होता है, मानपत्र की जगह आप क्या लिखेंगे, प्रशस्ति पत्र प्रदान किया। फिर लिखा है तितली के पास सुंदर पंख होते हैं, तितली के पंख सुंदर होते हैं, ठीक है। फिर लिखा है जब भी आप आओ मुझसे मिलो, ठीक है। जब भी आप आइए, आदर दे रहे हैं आप, ठीक है। जब भी आप आइए मुझसे मिलिए, ठीक है। तो ये आदर के लिए। और बीच में जब आप करते हैं तो यहाँ पे क्या करते हैं, कॉमा लगाते हैं। तो वाक्य में आपके साथ क्या है, सम्मान सूचक शब्द का प्रयोग करना है। तो आओ के स्थान पर क्या हो जाएगा, आइए, और मिलो के स्थान पर हो जाएगा मिलिए, और आइए के बाद क्या है, कॉमा, कॉमा का प्रयोग हो जाएगा। फिर इसमें लिखा है गत रवि रविवार को वह मुंबई जाएगा। अब गाइस हमने कहा था पिछले रविवार को जाएगा, या पिछले रविवार तो, तो हो चुका है, ठीक है, तो जाएगा क्यों होगा, ये तो भविष्य काल के लिए यूज़ होता है, ठीक है। इसमें लिखा है गत रविवार वह मुंबई गया, मतलब पिछले रविवार को मुंबई गया था, गया था में हो जाएगा। तो आने वाले रवि-, रविवार को वो मुंबई जाएगा, यानी कि जो अब भविष्य, देखिए ये आपका पास्ट है, मतलब क्या बोलते हैं, भूतकाल में हुआ, ठीक है। और ये जो जाएगा आपका भविष्यकाल यानी कि फ्यूचर की बात कर रहा है, ठीक है। <clears throat> तो ये इस तरह से होंगे। चलिए इसको आप पढ़ लीजिएगा, हालांकि इसमें कुछ भी बहुत ज़्यादा नहीं है। लिखा है इस समय, इस समय मेरी आयु तीस वर्ष की है, ठीक है। इस समय मेरी आयु की जगह आप लिखें कि मेरी अवस्था तीस वर्ष की है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए यहाँ पे लिखा है वह, वाक्य में आयु का प्रयोग गलत है, त्रुटिपूर्ण है। आयु के स्थान पे आप अवस्था का प्रयोग करें, क्योंकि आयु का प्रयोग संपूर्ण जीवन काल के लिए होता है, ठीक है, जबकि अवस्था जो है संपूर्ण जीवन काल का एक अंश होता है अवस्था, राइट। तो ये आप जो हम बहुत बार हम लोग यही यूज़ करते हैं, आयु बोलते हैं, जबकि आपको क्या बोलना चाहिए, अवस्था बोलना चाहिए। लेकिन क्योंकि जब आप आयु बोलते हैं तो वो पूरे जीवन काल के लिए होता है, ठीक है, कि मर चुके हैं, आपकी इतनी आयु थी, मतलब आप इतनी आयु में मरे हैं, नब्बे वर्ष की आयु में मरे हैं या जो भी। तो इसमें लिखा है भोजन बहुत क्या है, सुंदर बना है। अब भोजन सुंदर नहीं बनता है गाइस, स्वादिष्ट बनता है। अब लिखा है मैं गुरुजी से श्रद्धा करता हूँ। अब मैं गुरुजी से श्रद्धा करता हूँ या गुरुजी में मेरी श्रद्धा है? भैया मैं गुरुजी से श्रद्धा नहीं कर सकता, उनमें मेरी श्रद्धा है। मैं गुरुजी का आदर करता हूँ, आप श्रद्धा की जगह लिख सकते हैं आदर करता हूँ। लिखा है कि गोलियों की बाढ़ के सामने कोई ना टिक सका। अब गोलियों की बाढ़ नहीं होती है, गोलियों की बौछार होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है आपकी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है। आपकी सौभाग्यवती नहीं, आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं।
सौभाग्यवती का प्रयोग विवाह सॉरी विवाहोपरांत किया जाता है, ठीक है। विवाह से पहले की अगर हम बात करें तो क्या बोलेंगे आप, आयुष्मती। लिखा है उनकी अपनी प्रखर बुद्धि हर काम में प्रकट होती है, उनकी अपनी नहीं, देखो वही उनकी जब बुद्धि है तो उनकी अपनी ही होगी, किसी और की नहीं होगी। तो उनकी प्रखर बुद्धि हर काम में दृष्टिगत होती है, यहाँ प्रकट नहीं होगा, दृष्टिगत होगा। अब लिखा है अधिकांश विद्यार्थी शांत रहे, अधिकांश विद्यार्थी शांत रहे। ओके, इसमें क्या अधिकतर, अधिकांश नहीं होता है गाइस ये तो जब एक किसी कोई बहुत बड़ी कोई चीज़ है, कुछ कोई भी आपके पास वस्तु है या कुछ, उसका एक पार्ट, उसके एक भाग या अंश की बात करते हैं तो अधिकांश की बात करेंगे। लेकिन अगर व्यक्तियों के लिए आप बात कर रहे हैं, बच्चों की बात करें तो अधिकतर विद्यार्थी होगा, ठीक है। ये वाक्य में अधिकांश गलत है। आ, जहाँ अधिक भाग का प्रयोग होता है वहाँ अधिकांश होता है, जबकि जब गणना यानी काउंटिंग बच्चों की बात हो रही है तो यहाँ पे अधिकतर की का यूज़ करें, ना कि अधिकांश का। अभी कोई वस्तु होती, कोई जैसे कोई पीने का पदार्थ होता है तो आप उसको अधिकांश, जैसे कोई वस्तु है सपोज आपके पास बहुत सारे चावल है तो उसका एक पार्ट आप अलग कर दिए तो अधिकांश लिख सकते हैं, मतलब अधिक पार्ट अलग कर दें, अधिक भाग अलग कर दें तो उसे आप अधिकांश लिख सकते हैं। अब लिखा है दोषी छात्रों ने अपने सिर नीचे कर नीचे को कर लिया। ओके, दोषी छात्रों ने अपना सिर झुका लिया, ठीक है, सिर नीचे को नहीं करते, सिर झुका लिया होता है, ठीक है। अब लिखा है हर आ, हम गांधी जी की मूर्ति का दर्शन करने गए थे, हम गांधी जी की मूर्ति को, मूर्ति क्या है, दर्शन, मूर्ति देखने गए थे होगा, ठीक है। इसमें लिखा है दर्शन का प्रयोग अनुचित है, दर्शन के स्थान पर क्या होगा, देखने को होगा। अब यहाँ लिखा है कि अधिक अत्यधिक व्यस्तता स्वास्थ्य के लिए क्या है, हानिप्रद है। ओके, यहाँ लिखा है अत्यधिक व्यस्तता स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, हानिप्रद नहीं होता, हानिकारक होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। वाक्य में स्वास्थ्य के कारणों की चर्चा की जा रही है, हानिकारक का प्रयोग करना उचित रहेगा। ये भाग्यवान स्त्री है, तो यह देखिए भाग्यवान मतलब ये क्या है, सौभाग्यवती स्त्री है, ठीक है। तो गाइस एक चीज और गल, गलत हो गया गाइस, देखिए सौभाग्यवती स्त्री लिखने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ लिखे सौभाग्यवती खाली। अब लिखा है आ, कृष्ण पीताम्बर धारण करते थे, कृष्ण पीताम्बर, देखिए पीताम्बर धारण करने की जगह आप लिख सकते हैं पीताम्बर धारी, कृष्ण पीताम्बर धारी थे, ठीक है। अब लिखा है मेरा नाम श्री मोहन जी है, मेरा नाम मोहन है। लिखा है प्रस्तुत वाक्य में सम्मान सूचक शब्द श्री और जी दोनों का प्रयोग हुआ है। अपना परिचय देते समय आप सम्मान सूचक प्रश्न मतलब वाक्य या शब्द का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अब लिखा है वह आरोग्य हो गया, वह स्वस्थ हो गया। देखिए एक हो गया रोग, रोग्य मतलब आप स्वस्थ नहीं है तब लिखा जाता है, आरोग्य मतलब जब स्वस्थ है, तो कहीं आरोग्य लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे लिखे स्वस्थ हो गया। देखिए वाक्य के अंतर्गत नेक्स्ट है वाक्य के अंतर्गत प्रयुक्त शब्द सदोष है, ठीक है। अब लिखा वाक्य के अंतर्गत प्रयुक्त शब्द क्या है, त्रुटिपूर्ण है। सदोष का मतलब भी त्रुटिपूर्ण होता है, लेकिन सही सही वर्ड जो हम यूज करेंगे वो होगा त्रुटिपूर्ण, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसमें लिखा है वाक्य में दोष नहीं होगा बल्कि त्रुटि होगा, तो सदोष की जगह त्रुटिपूर्ण होगा। उस पवित्र सॉरी पतिव्रता को छूने का उत्साह कौन करेगा? उस पतिव्रता को छूने का उत्साह नहीं होता है गाइस। उत्साह आप कुछ अच्छा करने के लिए बड़े उत्साहित होते हैं तब तब बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ आप कुछ गलत बात कर रहे हैं तो दुस्साहस होगा, ठीक है। दुस्साहस कौन करेगा, ना कि उत्साह कौन करेगा होगा, ठीक है। तो इसमें लिखा है उत्साह का प्रयोग क्या है यहाँ पे अनुचित है। उचित कार्य को करने के लिए साहस की आवश्यकता होती है, किंतु आप विपरीत कार्य को करने के लिए आपको दुस्साहस की आवश्यकता, मतलब दुस्साहस का प्रयोग करेंगे। अब लिखा है कोयल आ, कोयल का कंठ सबसे मधुर। ओके सॉरी गाइस, यहाँ लिखा है कोयल का कंठ सबसे मधुर है, कोयल का कंठ मधुरतम है। देखिए यहाँ पे सबसे मधुर की जगह हमने क्या लिख दिया, मधुरतम है, ठीक है। आ, हमने मधुरतम लिखा है क्योंकि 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 इस वाक्य में विशेषण मधुर का उत्तमावस्था का प्रयोग अर्थात मधुरतम का प्रयोग होगा। अब लिखा है मैं बोल दिया था कि आज ना आए। नहीं गाइस, मैं बोल दिया था होता है कि मैंने कह दिया, बोला भी नहीं, मैंने कह दिया था कि आज ना आए। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है कुछ प्रकाशक लेखकों को निराशा देते हैं, ठीक है। कुछ प्रकाशक लेखकों को निराशा देते नहीं हैं, निराश कर देते हैं, राइट। अब कोई आपको निराशा तो दे नहीं सकता, लेकिन निराश कर जरूर सकता है। प्रातः काल सूरज उगता है, प्रातः काल सूर्योदय होता है। सूरज उगने की जगह आप लिखे सूर्योदय होता है। अब लिखा है कि नौकर आटा पीस लाए, नहीं आटा कैसे पीस देंगे, वो तो खुद ही पिसा हुआ था, तो हम क्या पीसते हैं, गेहूं पीसते हैं, ठीक है। तो नौकर गेहूं पीस लाया। फिर लिखा है तीन लीटर आटा लाओगे, इस आटा लीटर में लाया जाता है या किलो में लाया जाता है, किलो में लाया जाता है। लीटर में आप पानी ला सकते हैं, लीटर में आप दूध ला सकते हैं, लेकिन आटा नहीं ला सकते। शायद आज वर्षा अवश्य होगी, ठीक है, शायद आज वर्षा होगी, ठीक है। तो गाइस शायद लगाया और आपने अवश्य भी लगा दिया, ऐसे नहीं हो सकता, ठीक है। अवश्य में यानी कि आप बिल्कुल श्योर हैं कि ये तो होगा ही होगा, लेकिन जब शायद आप लगाते हैं तो आप श्योर नहीं हैं कि होगा ही होगा। वाक्य में शायद का प्रयोग क्या है, संभावना व्यक्त करता है, ठीक है, जबकि अवश्य क्या होता है, निश्चितता का बोध करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये गलती है। लिखा है मैं ऐसा नहीं समझता जैसा कि आप, मैं ऐसा नहीं, मैं वैसा नहीं समझता जैसा कि आप।
लिखा है सूरज पश्चिम से निकलता है और पूरब में डूब डूबता है, ठीक है। सूरज पश्चिम से कहाँ निकलता है गाइस? भारत में तो नहीं निकलता, ठीक है। पूरब से निकलता भी नहीं है, उदय होता है, और पश्चिम में क्या हो जाता है? अस्त हो जाता है। मैं चावल दाल खाकर मोटा हो गया। अरे मोटा होता है कि मोटा होता है? ठीक है, मोटा हो गया। मैं चावल दाल खाकर मोटा हो गया। लिखा है ताजमहल की शान निराली है, ठीक है, ताजमहल की छटा निराली है, ठीक है। शान का प्रयोग त्रुटिपूर्ण है, उसकी जगह आप छटा का प्रयोग करिए। फिर लिखा है कि आगामी अवसर कोलकाता से आ रहा है इस बार, ठीक है, इस बार अवसर जो है आगामी मतलब जो आने वाला है, तो इस बार जो आने वाला अवसर होता है, तो इस बार अवसर कोलकाता से आ रहा है। तो आगामी का प्रयोग अनुचित है क्योंकि किसी व्यक्ति विशेष के आगमन के लिए आगामी नहीं बल्कि इस बार का प्रयोग उचित होता है। और ठीक है, तो इसके स्थान पर हम क्या करेंगे, और है के स्थान पे है का प्रयोग होगा। अब लिखा है दस स्त्रियां और पांच बालकों का भोजन दो। दस स्त्रियां नहीं होगा गाइस, स्त्रियों होगा, पांच बालकों को भोजन दो, ठीक है। अब लिखा है जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली कथा क्या है? चरितार्थ होती है। जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली आ, कहावत है, ये कथा नहीं है ये कहावत होती है, ठीक है, चरितार्थ होती है, ठीक है। कथा अलग चीज़ है, कहावत है, ये कहावत है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अब लिखा है कई सौ बरस, कई सौ बरस तक भारत माता के गले में बेड़ियां पड़ी रहीं। कई सौ बरसों तक, बरस नहीं होगा गाइस यहाँ पे, अगर आप बहुवचन है तो वर्षों लिखिए, तो कई सौ वर्षों तक भारत माता के पेड़ों में बेड़ियां पड़ी रहीं, ठीक है। और गले में बेड़ियां के स्थान पर, okay sorry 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 guys, यहाँ पे गले में बेड़ी नहीं होती है, पैरों में बेड़ियाँ होती हैं, तो पैरों में बेड़ियाँ पड़ी रहीं। फिर लिखा है तुम्हारा गांव किधर है, ठीक है। फिर यहाँ लिखा है तुम्हारा गांव किधर नहीं होता है गाइस, कहाँ है। हम लिखा है कारक संबंधी अशुद्धियाँ। लिखा है आप भोजन किया, ओके, तो आप भोजन किया होता है, आपने भोजन किया होता है गाइस, आपने भोजन किया होता है। लिखा है निम्नलिखित वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? रूस का समुद्र, रूस का समुद्र किनारे जमा हो रहे बर्फ के इन गोलों का रहस्य क्या है? ओके, तो गाइस गलत, रूस का सम, समुद्र किनारे गलत है, ठीक है। तो गाइस इसमें लिखा है डी जो है आपका त्रुटिपूर्ण है, और यहाँ रूस का समुद्र किनारे के स्थान पे क्या होगा? रूस के समुद्र किनारे, रूस के समुद्र किनारे जमा हो रहे बर्फ के इन गोलों का रहस्य क्या है? का की जगह होगा के। अब लिखा है शुद्ध वाक्य की पहचान कीजिए। तो इसमें कहा हम हेम नरेश की पुस्तक दी, लिखा है हेम ने नरेश को पुस्तक दी। तो गाइस ये हेम नरेश नहीं हो, ये हेम भी एक लड़का है, नरेश भी एक लड़का है। तो इसने क्या करा, हेम ने नरेश को पुस्तक दी, ये ठीक है, बाकी आपके गलत हैं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो यहाँ थर्ड वाले में हेम नरेश का पुस्तक देगा, अरे हेम ने नरेश का पुस्तक दिया, अरे ये सब गलत है। चलिए ओके, नेक्स्ट है शुद्ध वाक्य की पहचान कीजिए। इसमें लिखा है मंत्री ड्राइवर से कार चलवाता है, बिल्कुल सही है। मंत्री ड्राइवर की कार चला चलवाता है, ड्राइवर से होगा कि नहीं होगा। मंत्री ड्राइवर के लिए कार चलवाता है, गलत। मंत्री ड्राइवर पर कार चलवाता है, ड्राइवर पर कैसे कार चला सकता है। चलिए यहाँ लिखा है विद्यालय में जलपान को उत्तम प्रबंध है। तो जलपान को उत्तम प्रबंध है या जलपान का उत्तम प्रबंध है? तो गाइस क्या होगा, जलपान का उत्तम प्रबंध है, कहाँ, विद्यालय में। अब नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में एक वाक्य अशुद्ध नहीं है। ओके, शुद्ध वाक्य अशुद्ध नहीं है वो बताना है, जो शुद्ध है वो बताना। इसमें लिखा है शिष्य गुरुजी के पैर में गिर पड़े। ओके ठीक है, तो अच्छा यहाँ पे शुद्ध नहीं है यानी कि अशुद्ध वाक्य। तो क्या देखिए शुद्ध वाक्य भी देख लेते हैं। उसने केवल मुझे निमंत्रित किया, बिल्कुल सही है। सभी को देश की संस्कृति का सम्मान करना चाहिए, बिल्कुल सही। आपने उसे टका सा जवाब दे दिया, बिल्कुल सही। और इसने कहा शिष्य गुरुजी के पैर में गिर पड़े। ओके, तो गाइस इसकी जगह क्या होना चाहिए, गुरुजी के चरणों पर, गुरुजी के पैरों पर होना चाहिए, ठीक है, पैर में नहीं होना चाहिए गाइस। या तो आप लिखिए चरणों पर या फिर पैरों पर होना चाहिए, पैरों में नहीं होना चाहिए। अब लिखा है अशुद्ध वाक्य बताना है इसमें। तो उसने अपने प्राण की बाजी लगा दी, ठीक है, उसने अपने प्राण की जगह प्राणों की बाजी लगा दी, प्राण नहीं प्राणों की बाजी लगा दी। बाकी राम सीता और लक्ष्मण वन को गए, सही है। उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े, सही है। आपकी मेहनत से सभी लोग परिचित हैं, ये भी सही है। चलिए अशुद्ध वाक्य देख लेते हैं। डाल में चिड़िया बैठी है, डाल में नहीं होता है गाइस, डाल पर चिड़िया बैठी है होता है। फिर लिखा है शाहजहां ने सड़क को बनवाई। ओके, तो शाहजहां शाहजहां ने सड़क को नहीं, शाहजहां ने सड़क बनवाई, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ लिखा है समाज के भिखारियों से कृपा करनी चाहिए। समाज को के नहीं, समाज को भिखारियों पर, भिखारियों से भी नहीं होता है, भिखारियों पर कृपा करनी चाहिए। चलिए लिखा है आप वाली किताब छत में पड़ी है, तो गाइस आप वाली की जगह आपकी किताब छत में की जगह छत पर पड़ी है, ठीक है। फिर लिखा है उसके ऊपर उचित न्याय किया जाएगा, गलत, तो उसके ऊपर नहीं होता है गाइस, उसके साथ उचित न्याय किया जाएगा होगा, ठीक है। अब लिखा है कि इस पुस्तक में वही विशेषता है, इस पुस्तक में यही, सॉरी लिखा है इस पुस्तक में यही विशेषता है, तो इस पुस्तक की यही विशेषता है, पुस्तक की भी विशेषता बता रहे हैं। तो लिखा है मित्र कहाँ थे, इतने वर्षों के बीच दिखाई नहीं दिए, ठीक है। इनका मित्र कहाँ थे? इतने वर्षों के बीच की जगह इतने वर्षों में दिखाई नहीं दिए होगा, ठीक है। तुम सॉरी मैंने तुमको अनेकों बार कहा, मैंने तुमको अनेकों बार, सॉरी तो गाइस यहाँ लिखा मैंने तुमको अनेकों बार कहा, मैंने तुमसे अनेकों बार, अनेक बार कहा, ठीक है, अनेकों नहीं अनेक बार। तो लिखा वाक्य में कर्म कारक तुमको प्रयोग किया गया है जो कि गलत है, ठीक है। तो कर्म कारक तुमसे होना चाहिए और इसके अतिरिक्त अनेकों शब्द त्रुटिपूर्ण है, अनेक बार होना चाहिए, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे 300 क्वेश्चंस हो गए हैं, यहाँ पे वीडियो को करते हैं एंड, और गाइस हम मिलेंगे आपसे पार्ट नंबर फोर में और बाकी के क्वेश्चन आगे देखेंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो गाइस तो वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, कमेंट करके जो मन में आए सजेशन आप दे सकते हैं, कोई बुक स्टार्ट करनी हो तो आप बता सकते हैं। और अगर आपको घटना चक्र की अन्य सब्जेक्ट की बुक्स की वीडियोज़ देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ जाके आप देख सकते हैं। जैसे कि हमने फ़िज़िक्स करवाई है, हिस्ट्री के दो पार्ट हैं हमारे पास, एंशिएंट हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री भी हमने करवा दी है, एंड पॉलिटी भी करवा दी है, इंडियन ज्योग्राफी भी करवा दी है। अभी हमारी हिंदी चल रही है, उसके बाद हम गाइस जहाँ तक हो सकता है वर्ल्ड ज्योग्राफी हम स्टार्ट करवाएंगे, ये भी फटाफट ख़त्म हो जाएगी। और आजकल वैसे मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, नहीं तो मैं स्टार्ट करवा देती। अभी seventh of Feb two thousand and twenty two को ही मेरा एक बेबी हुआ है, ठीक है, तो उनके चक्कर में अभी थोड़ा सा मेरे पास टाइम कम है। तो बस मेरी कोशिश रहती है कि डेली एक वीडियो लाऊं और इस बुक को कंप्लीट कराऊं, क्योंकि आप लोग इंतज़ार करते हैं। चलिए गाइस यहाँ पे करते हैं वीडियो को एंड। अब आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में यही सब्जेक्ट के, सॉरी यही चैप्टर के साथ, मतलब इसके नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।